यदि आप सभी को मेरी ओर से, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज ना सुबह से लेकर के वीडियो बना दी है, पर वीडियो को शुरू करने का जो है ना वो टाइम नहीं लगा है। तो अभी यहाँ पे बैठी थी दो घड़ी, सोचा यहीं पे बैठ के ना वीडियो की शुरुआत करते हैं और और थोड़ी देर ना आप लोगों से बैठ के बात कर लेते हैं, क्योंकि यही एक ज़रिया होता है आपको हमसे और हमसे आपको मिलाने का, आपके कमेंट और हमारी छोटी सी वीडियो। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँगी उन लोगों से जो चैनल पर पहली बार आए हैं कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो अब मुझे यहाँ से वापस जाना है और यहाँ से वापस जाने के लिए मुझे थोड़ा सा सीधा रास्ता है, यानी कि सड़क का, और उसके बाद में है चढ़ाई चढ़ाई। और ये जो ऊपर पहाड़ी दिख रही है ना टॉप में, इस दूसरी पहाड़ी के साथ हमारे घर है। तो चलते हैं अब हम अपने घर की तरफ। और यहाँ का जो खूबसूरत सा नज़ारा है ना वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, बस एक धार का फ़र्क है। वो देखिए यहाँ से भी पार दाला घाट की फैक्ट्री दिखती है, पर सुबह सुबह ना पाली साइड को धुंध होती है तो ये इतनी नहीं दिखती है। चलते हैं यहाँ से। और लोगों के ना पानी पानी है, मज़े आ जाते हैं इनका पानी देख के, क्योंकि यहाँ पे ना नाला साइड की जगह है। ये क्या चीज़ है, चढ़ गई ऊपर को। ये देखिए, काश मेरे घर के पास होता ना ऐसा पानी। ये बहुत ही प्यारी सी जगह। तो मुझे यहाँ से चढ़ना है और जल्दी जल्दी चढ़ना है। कैसे चढ़ पाऊँगी ऊपर को, ए भगवान। उतरते टाइम तो नीचे को पता नहीं लगता ना, क्यों चढ़ाई नहीं होती, पर जब जो जाना होता ना ऊपर को तो। और जिनको हमने गाय दी ना अपनी, उनके घर वो देखिए सामने दिख रहे हैं। मैं चढ़ रही हूँ क्योंकि यहाँ से है तो सड़क पर चढ़ाई वाला रास्ता है। और वैसे तो वो बोल रहे थे कि हम गाड़ी में ले जाएंगे, पर ऐसे ना क्यों किसी के पैसे खर्च करने, क्योंकि यहाँ से ना सिर्फ दो ढाई किलोमीटर का फासला है, है तो थोड़ी चढ़ाई, पर सिर्फ दो ढाई किलोमीटर का फासला है। और ऐसे में ना जब ये आ जा सकते इधर उधर तो फिर क्यों गाड़ी करनी। मैंने बोला रहने दो, मैं छुड़ा दूंगी तुम्हारे पास। तो मैं खाना ही बना रही थी अभी घर में, तब तक ये आ गए। और मैं वापस चल रही हूँ घर को।
आज अपनी गाय को बेच के मैं वापस आ रही हूँ खाली हाथ, है ना। ऐसा होता है ना कि पशु अगर अच्छी जगह में दे दी जाए, जहाँ पे उनकी अच्छी केयर हो, उनको अच्छे से रखे, हमसे भी कोई अच्छा रखे, तो बड़ी खुशी मिलती है, बस एक सुकून सा मिल जाता है दिल को। और मैं ऐसे हर कहीं अपने पशुओं को नहीं देती, जहाँ पे मेरा अपने दिल की तसल्ली हो जाती है वहाँ पे मैं दे देती हूँ। तो इनको भी मैंने दे दिया। मेरे पास बहुत हो गए थे क्योंकि मैंने ना एक बछड़ा भी लाया है बैल के साथ के लिए, तो ऐसे में इतने सारे पशुओं का करना बहुत मुश्किल हो जाता है। मजबूरी में देना पड़ा मुझे, देना नहीं चाहती थी पर दे दिया, बेच दिया। ये देखिए, कभी ना मैं ऊपर घर से दिखाती थी, ये जो व्यू है ना, कोटला गांव है ये। आज मैं इसके बिल्कुल सामने हूँ और अभी सुबह सुबह इतना नहीं दिखेगा। और यहाँ से थोड़ा सा सीधा रास्ता है आगे को सड़क, फिर ये सड़क ना यहाँ आगे जाके ख़त्म हो जाती है और उसके बाद में फिर सीधी चढ़ाई। देखिए कितना प्यारा व्यू है ना। कभी मैं इसको अपने घर के पास से दिखाती थी और आज मैं घर के बहुत इसके बहुत करीब हूँ। और ये रहे हमारे घर ऊपर, जो ये दो घर दिख रहे हैं ना टॉप में। और ये बिजली का खंभा तो आपको पता ही है, मैं बहुत बार शेयर करती हूँ। तो बिजली के खंभे के साथ ही हमारे घर है और हम यहाँ से उतर के आए थे सीधे सीधे इस धार से यहाँ को नीचे, और फिर यहाँ से टेढ़े मेढ़े रास्ते पहाड़ों के। तो अब चलते हैं इसी रास्ते से वापस। ये कितने छोटे छोटे रास्ते हैं ना। मेरी गाय ना अभी यहाँ से दौड़ दौड़ के जा रही थी। यही फ़ायदा होता है, जो छोटी गाय होती है ना, पहाड़ी गाय, वो हर कहीं आसानी से चल सकती है। बाकी जो बड़ी गाय होती है ना, उनको चलना नहीं आता है, वो तो फर्श पर भी कई बार ना गिरने का ख़तरा होता है उनको।
ये यहाँ पर घर आने के बाद में ना मैंने थोड़ी सी बनाई है सूखी आलू की भुर्जी। और जो कि ये जो आलू है ना, ये उबाले हुए नहीं है, ये आलू मैंने चूल्हे में भुने हुए आलू है और उसी की ये भुर्जी बनाई है। और ये बनाई है मैंने मम्मी के लिए, क्योंकि वो दाल वगैरह नहीं खाते ना, तो भुने हुए आलू जो है वो उबाले नहीं होते हैं और उनकी तासीर अच्छी होती है, पचने में भी हल्के हो जाते हैं। तो ये आज के लिए बनाए मम्मी के लिए लंच में, और चपाती। और यहाँ पर अपने लिए बनाई है आलू और जो बथुआ होता है ना उसकी सब्ज़ी। तो कुछ एक तो मैंने बच्चों को और उनके पापा को टिफ़िन में दे दी है लंच के लिए, और थोड़ी सी बची है तो इसमें से हम लंच करेंगे, यानी कि मैं और पापा जी। और कुछ बची है मेरे पास दाल।
तो ये दाल तो मैं ही खाऊंगी क्योंकि पापा भी नहीं खाएंगे, तो ये दाल मैं ही खाऊंगी, चावल और बर्तन ही धोऊंगी अभी, आने के बाद में धोऊंगी, पहले मुझे कहीं जाना है।
और इस बाल्टी को निकाल लेती हूँ साइड में क्योंकि मुझे बॉडी के पास जाना है, अभी पानी लाना है। और यहाँ पर ना मेरे पास थोड़े बहुत बर्तन हैं, तो उन बर्तनों को मैं धो लेती हूँ। और एक बात और है, मेरी एक बहुत ही प्यारी सी सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझे बहुत ही प्यार से कमेंट किया है। तो होता है ना कि ज़िंदगी में हम कुछ एक चीज़ें होती है जो आप लोगों से सीखते हैं, और कई बार हमें उन चीज़ों का पता होता है और कई बार हमें उन चीज़ों का पता नहीं होता। तो वैसे तो मैं यूज़ करती हूँ पर मुझे ना कई बार ध्यान नहीं रहता, ध्यान से निकल जाती है बात ऐसे ही। तो बहन ने मुझे कहा था ना कि मक्खियों के लिए आप फिनाइल डालना, तो फिनाइल तो मेरे पास है पर फिनाइल की तरफ ना ध्यान नहीं गया। मैं उसको यूज़ पता है कहाँ करती थी, मैं उसको यूज़ करती थी गौशाला में, ताकि ना होता ये कि गोबर में ना कीड़े मकोड़े होते हैं, या फिर अपने जहाँ पे हम यहाँ बर्तन धोते हैं वहाँ पे करते हैं, ताकि ना स्मेल ना आए आजकल गर्मियों के दिनों में। तो मेरी उस बहन का बहुत बहुत शुक्रिया मुझे याद दिलाने के लिए। और आज ना मैं फिनाइल डालूंगी जाते जाते। कुकर बचा है, कुकर खाली कर ही लेती हूँ। ये है फिनाइल की बोतल और मुझे डाल देनी है फिनाइल यहाँ पे। तो इसे मैंने डाल दिया और इस पर ना ढक्कन चढ़ा देती हूँ वैसे का वैसा ही। इसकी ना स्मेल बड़ी तीखी होती है, मैं इसे बड़ा दूर भागती हूँ। बैठी ना वहाँ पे देखिए बहुत ही टेस्टी टेस्टी जंगली फल लगे हैं। आजकल गर्मियों के मौसम में ना इनका सीज़न होता है और ये बड़े टेस्टी होते हैं, खट्टे खट्टे मीठे मीठे जंगली फल, हीर बोलते हैं हम इनको, और जगह पता नहीं क्या क्या बोलते होंगे। ये देखिए बड़े ही टेस्टी है। और ऐसी जो चीज़ें होती है ना वो शुद्ध होती है और शुद्ध के साथ साथ ना हेल्दी होती है। गांव दिख रहा है पार सामने से, बहुत ही प्यारा प्यारा सा जो व्यू है ना वो हमारे गांव का आसपास का जो नज़ारा है। ये देखिए थोड़ी सी झलक। तो ये बाल्टी और अब चलते हैं पानी लेने। ब्लॉग को यहीं पर ख़त्म करेंगे। आप सभी लोग अपना खूब ध्यान रखिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा। मिलेंगे बहुत जल्दी एक नए ब्लॉग में। एक बार फिर से आप सभी लोगों को मेरी ओर से जय माता दी। Bye bye.